पाथिय में एक और प्रश्ने लेना चाहूंगा संगठन समुहिकता के सिधान्त पर चलते हैं भारती जनता पाटी इस मामले में विशेश है यहां सामाने करेकरता भी पाटी के सीर्ष तक पहुंच सकते हैं ऐसे में आपके यहां राजस्थान भाजपा संगठन में किसी कॉंग्रेस तो सिर्फ कहती रहें उसकी कतनी और करनी में फरक था क्योंकि उसके यहां फैसला एक परिवार से होता है आज भी होता है भारती जनता पार्टी का यह चरितर तो सब नहीं देखा है कि एक साधान से जना कृष्णबूर्ती नितीन गड़करी मानि राजनात सिं कि भारती जनता पार्टी आंत्रीक लोगतंत्र की पार्टी इसमें सत्यता है मुझे कई बार आश्चरे होता था कि यह कहते हैं लेकिन ऐसा कैसे संभा होता होगा लेकिन आज मैं मैं मैंसूस करता हूं कि जब मैं फैसले करता हूं तो मैं अकेले नहीं करता हूं, मेरे अकेले की कलम नहीं चलती है, मेरे साथ में और ऐसे एक पूरी टीम काम करती है, हमारे बीच में पूरा डिस्केशन होता है, हो सकता है, वीचारों से सहमत नहीं हो, लेकिन जब निरने पे पहुंसते हैं तो सब लोग उसको स्विकार करते हैं और इसके एक प्रिक्रिया विधिवत बाकाइदा हमने कोशिश की है जैसा के इंदर की भी नीटिया निर्देश दिया है हम देखते हैं कि बीजेपी का पार्लेमेंटी बोर्ड है जो फैसले करता है उसी त हमारे सांसाद विधाय के प्रतेश के प्रदेश के प्रदा दीकारी यह सब शामिल फेसले को अन्जाम कोई घति रोध होता है तो अह स्क्शेपर करते हैं तो मेरा पिछले साल भर कानुबभा है कि कि मुझे इस आंत्रीक लोगतंत्र की और इस समन्वे के काड़न, एक समन्वे की जो एक परिभाशा बीजेपी ने गटित की और जो एक दृष्टी कोण दिया, उससे आदमी के विचारों में अपने आप यापकता आती है, आज मैं किसी तरीके से रूडी वादी नहीं हूँ किसी तरीके से conservative orthodox नहीं हूँ, ये ठीक है कि अदक्ष के नाते मुहर मेरी लगती है, लेकिन कोशिश करता हूँ कि मैं राय सब से करूँ, बाचीत सब से करूँ, और जब बाचीत करते हैं तो बहुत लोगों की अलग-लग तरीके से राय आती है, कई बार ऐसा होता है कि मेर यही ओपिनिन थोड़ी अलग होती होगी, लेकिन सामने वाले की जब अच्छी होती है, तो मुझे कोई dictate नहीं करता है, मुझे ना केंदर का नेता dictate करता है, ना कोई प्रदेश का नेता dictate करता है, लेकिन हम लोग सामोई ग्रूप से बैठ कर उसकी चर्चा करते हैं, और नत सुर्ती मेन वीजपिमेडे की.